करा तो चक चक के सिखानु शी गिता जानदा सी ते एसे ही दरबार साहेब चे सिखादेयों ते बैंड गादता गया सी इतिहास ए दरजा के जदो सुरोवर दी खुदवाई शुरू होई सी ता इस पासिव फिरू होई सी सबतों पहला ते एठे ही मजूद सी गुरू अर्जन साहेब दी एक कोठडी जित्थे गुरू अर्जन साहेब विश्राम कर दे होंगे सी जदों भी तुसी दरबार साहब जनने ओ ता दर्शनी डिवडी दे समने खड़े हो के एक नजर मारे ओ अकाल तख्ट साहेब ते उसे समेच चले जायो जदों ग्यारा साल दे गुरू हर अर्गुबिन साहेब ने सिखानों हुकुमना में पे जैसी के सननों माया पेंटना करो मेननू चाही दिया भाड़ी जवानी दरबार साहेब सी सम जाने यां पर दरबार साहेब दे अंदर ही कुछ एदान दे इतिहासिक स्थान ने जिनना दे इतिहास वारे बहुती संगत नहीं पता यां वहती संगत जो तु दर्शन करन जान दिये दा ओथी जान दे ही नहीं सिर्फ अजी अग्ये मथा टेक दिन्या पर सानू इतिहास दा जादा नहीं पता हुंदा साधी ये कोशिश आ अज दी वीडियो चिके जो भी दरबार साहेब दे दर्शन ली जावे उ पुलू दरबार साहेब दे हर एक कोने दा इतिहास पता हुए त्यूंकि दरबार साहेब दे हर एक कोने दे बहुत अमीर इतिहास पियाए साधा वीडियो शुरू करन तो पहला इस पवित्तर स्थान बरे थवनू थोड़ाया संखेप्च दास दिन्या जी मैं के जादा तर संगतानू इनना पताये के गुरू रांदाहज हिने थे ताल दी खळवाई कराई ते गुरू अरजन साहेब ने हर्मंदर साहेब दे गुरू नानक साहेब पहले सचे पाथ शाहब अपनगा उदासियां दे दौरान इक वार इस जगहा दे रूके सी एते हास से कताब बांच आपनों जिकर मिलदा है के उस समय एहे बहुत संगणा ते बहुत सोना एक जंदल सी ते जंगल दे बचाले एक कताब सी गुरु नानेक साहिब तो इस अस्थान दा पता चलिया फिर गुरु अंदत साहिब नूँ ते एतिहासे कताब बांचे इन दर्जा के गुरु अंगत साहिब दे पैर चे बहुत दर्द रहन दा हुंदा सी ते एसे ही अस्थान ते आगे गुरु साहेब ने एक जडी बुटी रगड के अपने पैरते लगाई सी जेस बुटी दा नाम सी अमर थी उस तो बाद सरब गुरु अंगत साहेब तो गुरु अमरदास जीनों इस स्थान वारे पता चल दाए थे ते इस जंगल नू सिखान दा एक केंदरी स्थान बनाँ दी निशान दे ही गुरु अमरदास जी ने किती सी तीसरे गुरु गुरु अमरदास जी ने तीसरे गुरु अमरदास जी ने डूटी लगाई सी पाई जेत्था जी दी जो बाच जाके सिखान दे चोथे गुरु बुरमनदर इतहस ताल यह थी तौियस ताल के में पत्य करिalnız कि यह मैं नीजिए तु है और वते संवे इतहुत जो तुसी पूरी डेटेल चाहरमंदर साहिब दे एतिहास दी वीरियो देखने चाने हो ता ओसी पहलना ही यूटीब चैनल दे बनाई हुए उत्वे जाके तुसी देख सकते हो खुण अपपा गल कर देयां एतिहास सेख स्थान जो हरमंदर साहिब दे अंदर मजूदने दरबार साहिब शिरी हरमंदर साहिब जो आपा एंटर कर देयां ता में दी दो गेट ने एंटर करन दे एक गेट है जो हैरिटे स्ट्रीट वला गेट ते दूसरा गेट है जो लंगर हॉल दे वलो आने आपा लंगर हॉल वाले गेट नहीं जदों आपां हरमंदर साहिब दी प्रकार्माच दाखल हुनेया तस सम्तों पहला जो स्थान आउंदाए उए 683 जिनू थड़ा साब भी कहा दने हुन 683 उस्थान है जिथे इतहासिक कताब बांच ए लिखिया मिलदाए के गुरु नानक साहिब, गुरु अंगत साहिब, गुरु अमरदास जी, गुरु रामदास जी ते गुरु अर्जन साहिब दे चर्ण पै यानिके गुरु नानक साहिब जदों आये सी उभी उसे स्थान ते ही रुके सी गुठ अंगद्द साहिब भी ओते रूके सी गुठ अमर दास जी भी ओते हों देसी गुरू रामदास जी थे गुठ अर्जन देव जी बीओते हों देसी तुस्य सोच के देखो अपा जनने दा हां पर इंग नी ज़रूरी गल शायद बहुत कट भंकता नों पता हुए भी एसे ही स्तान ते बैठके सारे कम दी देख रेख करया करती सी उस तो बाद जदों आद ग्रंथ दी रचना लई गोइंदबाल साब तों पुथियां मंगवाईयां गयां पुथियां जिनना जब गुरू नानक साहब गुरू अंगत साहब गुरू अमरदास जी ते तर बानी लिखी हुई सी उपूथियां भी सब्तों पहला एसे ही जगाते लेया के सुशोबित कितियां गयां सी अगेगल कर देयां के 68 मतलब की हुंदा है आठ मतलब गिंती वाला आठ ते 60 मतलब गिंती वाला साथ शाठ ते आठाहट पुझाबी च अठाहट किया जानद अठाहट का इसनान इस दा अर्थ है के रब दा नाम लाय नाल मुनुख दे अंदर संतोख ते दान दे गुण पैदा हो जान्दे ने इंज लगदाया जिमें 68 मतलब की है हिंदू तरम च पुराने सम्या तो ही एम निया जानदा है के इस दुनिया ते अठाहट एह जी तीर क्यों पिया ते कदूं पिया सिख्यते हास जो इन लिखिया मिल दा है के गुरु अर्जन साहिब ने इसे ही अस्थान ते बैठ के हरमंदर साहिब दी उसारी वेले एक शब्द उजा रहा सी 68 तीरत जया है साध पगतर है के जिस अस्थान ते साध संत अपने पैर तर दिने और 68 तीरत वर्गा ही हुंदा है उस्थान दा नाम 68 तीरत ही पै गया थे इसनू थड़ा साब भी किया जांदा है ते इस दे बिल्कुल सजेहत है दुखपंजनी वेरी ते दुखपंजनी वेरी दा इतिहास लगपक सारिया सेन्गतानू पता ही है उन 68 तीरत तो जदू परकर्मा दा पहला हुझा होगा है इक बिजली दा खंबा उस समय तो है जदू दरवार साहिब दे अंदर पहली वार बिजली दा परबंध किता गया सी 1930 महाराजा बिकरम जीत सिंग ने दरवार साहिब च बिजली दा परबंध करंदी सेवा किती सी लगपग एदे नाल दे अठ खंबे परकर्मा जी पहला देखे जांदे सी जिस्चों हुण सिर्फ चार खंबे ही दरवार साहिब दियां परकर्मा जी मजूद ने एथों सजे मुरंतु बाद जदू थोड़ा अगे जाने आपता खबे हाथों दाए गुर्दवारा शहीद बाबा दीप सिंग जी दा स्थान बाबा दीप सिंग्जी दे ते हासदा भी अपनू सबनू पताईया थारमी सदीच जदू एमद शाव दाली दे मुंडे तैमूर दे जहान खान ने हरमंदर साहिब दे सुरूबर नू गंद मंदनाल पूर्दता सी ते दरवार साहिब दी बेद भी कीती सी ता तलबंडी साबो दी तरती ते बैठे 15 साल दे बज़र्ग बाबा दीप सिंग्जी नू जदू एक ख़वर दा पता जले आता हूं अपना 16 सेर दा खंडा चक के ए दुश्मनानाल लडली आगे सी ते एनाना लड़े लड़े एनानू मौद दे काट उतार दे उतार दे शहादत प्रावत कीती सी ते एसे ही स्थान ते बबादीप सिंग्जी ने अपना सीज गुरू साहिब दे चर्णाज पेंट कीता सी तो जद जद अगुता अगे जाने आता पर करमा दा फिर दूसरा होड़ा उन्दा है ते इतुँआ अपा मुर्ज जाने आ फिर सज्चीहत सज्चीहत मुरंतुग बार जदो हरमंदर साहब दिदर्शनओर्षनी दोड़ी जथो मेंन और पोल्टे आपा एंटर होनद है हरम एसी उशरू हो इसे सबत हो पहला ते एशे ही अस्थान ते गुरु अर्जन साहब बैठ्या कर दे सी जधो हारे मंदर साहब दी उससारी चंधरी होंदी इस बेरी दा नाम है लाची बेरी, गुरु अरजन सहीब ने ही इस बेरी दा ए नाम रखिया सी क्योंके इस ते लाचियाँ वर गे बेर लगदे सी, इस करकेस दा नाम लाची बेरी उन्मी रखिया इस बेरी नू पाईशालो दी बेरी वी केंदे सी पाईशालो जो जदो हरमंदर साहेब दी उसारी चल रहे सी ता मुख सेवा दारांचों एक सी गे पाईशालो जी थार मी सदीदा भी एक बहुत महान इतिहास इस अस्थान जुड़या होया है मस्तारंगर जदो दरबार साहेब दी हरमंदर साहेब दी दियाद भी कर रहे है सी उस समें गुरू दे सेख पाईसो खा सिंग ते पाई महताब सिंग जदो मस्तारंगर दा सुद्धल लोन गये सी अंदर ता इसे ही बेरी दे नाल अपने कोड़े बनके गये सी ता इस बेरी वालिया स्थान ते मजूद है गुर्दवारा लाची बेर फाहेब हरमंदर साहेब गुरु अर्जन साहेब ने जमीनी तालतों थोड़ा नीमा बनाया होया है नीमा ताला प्रथीक है ते अकाल तफ्त साहेब ज़नों तुसी देखोंगे वो उची थानते बनाया होया है गुरु हर्गोवन साहेब दा हकूमत नू चलें सियो ताक दा प्रथीक सियो अकाल भूंगा दी ज़नों स्थापना होई सी ता सत फुर्थ उच्चा सी यो थड़ा ज़ो समय बनाया गया सी जदों भी तुसी दरवार साब जनने हो ता दर्शनी डिवडी दे समने खड़े हो के एक नजर मारे हो अकाल तफ्त साहेब ते उसे समेच चले जाए हो जदों 11 साल दे गुरु हर्गुबन साहेब ने जालम हकूमत नू चैलेज कीता सी के होन तुहार डे तख्त मिटी च मिलन दा समा आ गयाए जदों गुरु हर्गुबन साहेब ने सिखानों होकम नामे पे जैसी के सननू माया पेंट ना करो मैनू चाही दिया फ़र्डी जवानी मैनू पेंट करो बधिया बधिया कोडे मैनू पेंट करो बधिया बधिया शस्तर एक्थे ही इस तस्त ते विराजमान हो के गुरू हर्गोबिन साहिब ने सिखानों लडाके ते जंग जू बनाया एक्थों ही रानीतियां करियां जान दियां सी एक्थे ही सिखान दे सारे फैसले की ते जान दे सी एठे ही बैठ दे सी विराजमान होंदे सी गुरू हर्गोबिन साहिब ते एठे ही गुरू हर्गोबिन साहिब से खांच बीर रस परन ले ता दियां तू वारांग बोंदे सी ता दीफर गोंदे सी दू तलबारां बद्दियां एक मीर दी, एक पीर दी, एक अजमत दी, एक राज दी, एक रखी करे वजीर दी, पग तेरी की जहां गीर दी, ते इही बारा नो सुनके फिर तखत हेल दा सिगा जहां गीर दा, एक्थों ही फिर तुसी अंदर जायो अकाल तखत साहिब दे, अकाल तखत साहिब चे गोबिन साहब वेले दा एक इतहासे खूँ ते इधे ही मजूद सी गुरु अर्जन साहब दी एक कोठडी जिते गुरु अर्जन साहब विश्राम कर दे हुंदे सी इधे नाल भी एक इतहासे कटना जुड़ी हुई है जदो ताल दी खुदबाई हो रही सी ता मित्ती बाहर क एक थड़े दे उपर गुरु अर्जन साहब ने बाच्चों जदो हर्मंदर साहब दी उसारी चल रही सी ता एक कोठडी बनो आद थी उस कोठडी चे गुरु अर्जन साहब विश्राम कर दे हुंदे सी ते जदो आद गरंथ साहब दी संपाधना पूरी होई ते पैली वा आद गरंथ साहब दा प्रकाश हरमंदर फाहर्च कीता गया पाठ संपूरन हों तो बाद पैली वार जदो आद गरंथ साहब नो हरमंदर साहब दो सुखासन लई लेके जाना सी एसे ही कोठडी चे सुख असन गीता गया सी आद गरंथ साहब दा जिथे गुरु अर्जन फा अधरते मान गुरु अर्जन साहब आद गरंथ साहब नो दिन दे सी के खुद थले चादर विशाके शोंदे सी ते आद गरंथ साहब नो अपने पलंग ते बौथ ही सोनी चादरते फुल विशाके उठे विराजमान किता जान दा सी ओधो तों ही ए प्रंप्रा हरमंदर साह खेज लिया अए यह उसे ही गुरु अर्जनसाहब वालीفरण देश थान थे अज भी गुरु ग्रत्स देश स्खासन केंते जंदे ने ते उस कोषडी साहभ नों केहा जान लगपें शी कुठा साहभ ते उ कुठा साहभ मुझूध है अकालतक्त साहभ दे अंदर जिते हर रोज सोखा संतो बाद गुरुगरंट साहिब नू विराजमान की तजम्दा है ते अकाल तक्त साहिब दी बिलकुल उपर वाली मंजल ते मजूध है एक सचखन साहिब जिस्च विराजमान ने गुरुगरंट साहिब दे दो पावन सुरूप उन जों एक पावन सुरूप उए ज़िदू ननकाना साहिब दा साक्का होयासी महान तन्रैनूँ दे गुंडeयाने ज़िदो निह थे सिंगा थे अन्ने वा गोलियां विरादितियां सी ता ऊस समे ननकाना साहिब दी बिलकुल उपर ली मंजल ते ते दूसरा गुरु गरंद साहिब दा पुवित्तर सुरूप ओ है जो दरवार साहिब ते 1984 हमला होया सी उस हमले दुरान जो सुरूप हरमंदर साहिब दे अंदर विराजमान सी उस पुवित्तर सुरूप ते वी गोली लदी सी ते ओही सुरूप होन गराजमान है अकाल तख्त साहिब दी बिल्कुल उपर वाली मंजल ते मजूद सच्छखन साहिब ज अकाल तख्त साहिब दे पिछे बैक साइड ते वी एक गुर्दवारा मजूद है जिस दा नाम है बाबा गुर्वाक्ष सिंग जी भी थार्मी सदी दे ओ महान चहीद रहे ने जिनाने दरवाल साव दी बेदबी करन आये एमद शाह अबदाली ते उधियां फोजा नाल टक्रा किता सी बाबा गुर्वाक्ष सिंग जी ने सरफ ती सिखां दे नाल ही एमद शाह अबदाली दी हजारां दी फोज नाल मुकाबला किता सी ते शहीदियां प्राप्त कर गे सी। बाबा गुर्बाक सिंग जी दी यादगार दे बिलकुल नाल मजूद है। नोमे पाच्छा गुरु तेग बहादर साहिब दे नाल जुड़या होया एक स्थान। इता पनु सबनु पता है क गुरु तेग बहादर साहिब जो तूं दरवार साहिब दर्शन करन दी आए सी ता उते मजूद पिर्थी चंद बार साहिब उननो अंदर दाखल नहीं हों दता सी जिन्दे अंदरो लाले सी ते गुरू ते वहादर साहिब नू फिर बारोई मोड़ना प्या सी। गुरु पर चों इश्नान करके कालतख्त साहिव गेर नतमस्तक हो के एक थड़ेते विराजमान होए सी जिस थड़ेते विराजमान होए सी उसे ही थड़े वाली जगाते होन मजूद है गुर्दवारा थड़ा साहिव पात्षाही नौमी सदेवास्ते एक बहुत अफसोस दीगल है के जिड़े लोग का ने गुरु तेगमात्थर साहिव नौम हरमंदर साहिव चे दाखल नहीं होन देता अंधरों जिन्दे मार ले उन्ना ने कुछ एह हुजे ही नकली बानी रची सी कची बानी रची सी गुरु ग्रंथ साहिव दे ब्रापर इए ओ लोग सी जो अपने आपनू सिखांदा गुरु अखवांदे सी जो केंदे सी गुरु अर्जन साहिव नहीं गुरु असी यां जो केंदे सी गुरु हर्गोबन साहिब नहीं गुरु असी यां, जो केंदे सी गुरु तेगवादर साहिब नहीं गुरु असी यां उन्ना लोकान दी रची हुई कच्ची बानी अज जी भी सेख गुरु सह बानना दी रची हुई बानी दे पलेखे पड़ी जा रहे ने इस कच्ची बानी इस नकली बानी नू लेके असी एक फुल वीडियो बनाई हुई या दे यूट्यूब चैनल दे ओ तुसी डेख सकते हुँ गुर्दवारा थड़ा साहेब दे नाल ही मुझूद है गुर्दवारा साहेब यादगार शहीदा जो 1984 दरबार साहेब ते मंदपागा हमला किता गया सी उस हमले च उस सका निला तारा नाम दा जो ओप्रेशन सी उस ची शहीद होए सिंगा दी यादगार है एक गुर्दव दरबार साहेब यादगार शहीद दा इस तो बात जदो आपां मीरी पीरी दे जो निशान साहेब ने मीरी पीरी दे निशान साहेब तो जदो आपां परकर्मा वलनू खबेहत मुर्देयां ता अगे जाके ओंदा ए परकर्मा दा उतीजा खुंजा उस जगा ते तुसी एक चकर बनेया देखोंगे ते दरबार साहेब च प्रकर्मा दे चार खुंजे ने चार कॉर्टनर ने पर इको ही खुंजे देथवानू ओ चकर बनेया देखेगा इस चकरदा भी अपना इतिहास है जोदू ठार्मी सदीच मुगला ने अत किती हो इसी सिखा दे जलुमा दी करा चक चक के सिखानू शीद किता जन्दा सी ते एसे ही दरबार साहेब च सिखा देयां ते बैन लगा दता गया सी ते एथे बठा दता गया सी एक जालम फोजदार एक जालम बंदे मसेरंगर नू ते मसारंगर की कुछ करदा सी एथे कि मैं इस पवित्तर अस्थान नी आपनू सबनू पताए ते उसदा सूधा लाया सी फर पाई सुखा सिंग पाई महताब सिंग ने जिन्नाने अपने कोडे बनें सी के लची बेरी दे नाल ते मसेरंदर दा सेरफर ने जेते तंग के जदू लेके गए सी उधू चपपे चपे ते मजूद सी मुगलां दी फो ते एसे कोने ते आके जदू अपने कोड़ियानू हवा दी स्पीड ना लेके जारे सी पई सुखा सिंग ते पई महताब सिंग। ता एसे ही चकर कोल आके उन्नाने ललका रेया सी मुबल फोजियानू के चले ने गुरू दे सेंग फुर्दा जालम फोजदार लेके जे थोड जान एता एदा सेर लेलो सादे तूं उसे ही जगा थे हुण उचिकर बनाया होयाए उस्तू बार जदू आप अगे आउने आँ थोड़ा ता सज्जे हाथ मिल दिया अपनू बाबा बुद्दा जी दी पेरी हुण बाबा बुद्दा जी बारे सबनू पताया बहुत महान स सिगे बाबा बुद्दा जी ने छे गुरु सहबा नादा संग किता सी दरबार साहिब दे पहले हैड़गरम थी और इतिहास यह भी दर जाके गुरु नानक साहिब नू जदू बाबा बुद्दा जी बालक वस्ताज मिल देने ताउं इसे ही स्थान ते मिले सिगे यह जो बेरी वाला स्थान है बाबा बुद्दा जी एसे स्थान ते बैठ के ही हरमंदर साहिब दी जो कार सेवा सी उधी देखरे खर्या कर दे सी क्योंके हरमंदर साहिब दी उसारी वेले जो मुख सेवादार दी पूमेका सी उब बाबा बुद्दा जी नू संपी सी गुरु अर जोड़ों आपा जाये था खबे हाथ तुहानूं एक किंद्री सिख अजायब कर मिलेगा जिसदे अंदर बहुत सारा सिख है तेहा संबाल के रखिया होया है तुसी ओधे भी दर्शन कर सकते हो अजायब करतों जोड़ों तुसी बाहर निकलोंगे तांथाडी खबे हाथ नज पएगी दो बड़े मिनारां ते ए दो बड़े मिनार ने रामगरिया भूंगा एनन वाउखदेने सरदार जसा सेंग रामगरिया ने यह पुझे प्रणवाये सी जोदो मिसलांदा समासी धारमी सदीच तांत करीबन बहुत जादा एथे भूंगे होंदेसि रामगरिया पईया जो गुरु दे सेख दिल्ली जतां तो बाद मुगलान दे तखत ताउस दियो एतेहा सेख सेल पाटिकेली आये जी ते दरबार साहे आके लगा देती सी और आमगरिया बुंगेच तुसी सेल देख साकती है और आमगरिया मुंगेच जे तुसी जाना चाने आता लंगर हाल नू जेदू अपा जानने आता लंगर हाल तु पहला ही गुरु के लंगर तु पहला ही खब्बे हाथ दरवा जाये हो थू तुसी जा सकते हो रामगरिया बुंगा दर्शनी डिवडी तो जेदू अपा हरमंदर साहे वलनू जानने आना तु मस्तक हो तब थोड़े कद ही पोलते घब्ब्य हथ तु अंनू कड़ी देखशन नों मिलेगी जो लीना सींग मंजीथीया ने महराजाया रंजीत सिंग नू बणाके दितीसित ते महराजा रंजीत सिंग्ने कड़ी दरवार साहेप मंदासु दनियां दिये हह पहली खडी सी जो आसमान देह साम नाल सम महान विज्ञानी वी सी जिनन दिया निशानिया अपनू दर्वार साहिपची मिल जान दियाने। अगर तुसी चौनेओं के गुरुदामदास जी वी वसाई पवित्तर नगरी अमरित सर ची किन्ने गुरुकर मजूद ने ते की आउना दे तहास। इस ते असी वीडियो बनाएए तक कमेंट ची सानू जरूर दस देओ नाल दी नाल तुहानू एवी दसांगे अगली वीडियो ची के अमरित सर शब्द गुरुबानीच किन्ने वार आउंदाए थे की मतलब है अमरित सर दा कदू अमरित सर नाम पे असी गा इस शहर दा बंदर सहर दा की मतलब है दरवार सहर दा की मतलब है उमीड इतिहास दस दियां कोई भी गल्ती होगी होगे ता उदे लई यसी माफिय मग देयां और गोभीन सिंग जी सानू माफ करूं कि इतिहास नाल जोडिया एदानिया होड वीडियो देख लेपे फेस्ट पेज जादा तो जादा लोकां तक शेर करना असी अपनी जोम्मेवारी संजीए वाहेगुरुजी का खालसा वाहेगुरुजी की होते